आप लोगों ने यूट्यूब से वीडियोस को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद आप लोगों ने इनको सिंपली TikTok पर अपलोड कर देना है। और TikTok पर अपलोड करने के आप लोगों को एक महीने के कितने पैसे मिलेंगे? एक लाख रुपए। कम अज़ कम आप लोगों को इतने पैसे बता रहा हूं। अगर आप लोग मेहनत लगन के साथ काम करेंगे तो इससे ज़्यादा भी आप लोग अर्निंग कर सकते हैं। और यहाँ पर आप लोगों को ये भी बताते चलें कि ये सिंपल और कॉपी पेस्ट वर्क है। आप लोगों ने इधर से कंटेंट डाउनलोड करना है, इधर अपलोड करना है, कोई मुश्किल काम नहीं है। और इसके लिए आप लोगों को जनाब किसी भी किस्म की स्किल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ना ही आप लोगों को एजुकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। आप लोगों के पास एजुकेशन नहीं भी है, टेक्निकल बंदे हैं, तो फिर भी आप लोग इस तरीके से अर्निंग कर सकते हैं। और ये तरीका 110% ऑथेंटिक है, रियल है, फेक नहीं है। अगर आप लोग ये कहें कि नासिर भाई आप फेक तरीका बता रहे हैं, तो मेरे इस चैनल को अनसब्सक्राइब करके एक बैड कमेंट करके लाजमी जाइएगा। और अगर आप लोगों को ये मेथड अच्छा लगे और आप लोगों को पता चले कि वाकई में इस तरीके से लोग लाखों रुपए कमा रहे हैं, तो फिर एक सब्सक्राइब, एक लाइक और एक अच्छा सा कमेंट्स भी हमारे लिए लाजमी बनता है।
अगर आप घर बैठे इंटरनेट को इस्तेमाल करते हुए बिल्कुल फ्री में माहाना लाखों रुपए कमाने के तमाम तर खुफिया तरीके जानना चाहते हैं तो आप professor Nasir Irfat official YouTube channel और फेसबुक पेज को जरूर सब्सक्राइब कीजिए।
TikTok से पैसा कमाने के बेशुमार तरीके हैं, तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को उन तमाम तरीकों में से एक तरीका बताने जा रहा हूं। अगर आप लोग इस तरीके पर अमल करेंगे तो यकीन माने आप लोग माहाना एक लाख से दो लाख ईजीली कमा लेंगे। इस तरीके से काफ़ी ज़्यादा लोग माहाना लाखों रुपए कमा रहे हैं, तो भाई आप लोग फिर इस तरीके को क्यों नहीं यूज़ कर रहे? आप लोगों को बताऊँगा कि आप लोग बिल्कुल फ्री में वीडियोज़ कहाँ से डाउनलोड करके इस TikTok अकाउंट पर कैसे अपलोड करेंगे, और इसके अलावा अगर आप लोग अपना TikTok अकाउंट बना लेते हैं तो आप लोगों को अर्निंग कैसे होगी, सारी की सारी डिटेल आप लोगों को इंशाल्लाह इस एक वीडियो में मिल जाएगी। तो चलिए हम लोग बाकायदा वीडियो का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले आप लोगों को प्रूफ दिखा देते हैं कि लोग इस तरीके से काम कैसे कर रहे हैं। अगर हम लोग इस TikTok अकाउंट की बात करें तो ये आप लोग देख सकते हैं, इस बंदे का ये अपना ओरिजिनल अकाउंट नहीं है। इसने भी जनाब यूट्यूब से वीडियो डाउनलोड की है और अपने TikTok अकाउंट पर ये डाल रहा है। और यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे 28 के इसके फॉलोअर्स हो चुके हैं। अगर हम लोग मज़ीद नीचे की तरफ आएँ तो ये आप लोग देख रहे होंगे यहाँ पर मूवीज़ अपलोड की जा रही हैं, तो इस बंदे का भी ये ओरिजिनल अकाउंट नहीं है। अगर हम लोग नीचे आएँ तो इस बंदे का भी ये ओरिजिनल अकाउंट नहीं है, 2.7 मिलियन इसके फॉलोअर्स हैं। इसी तरह अगर आप लोग देखते जाएँ तकरीबन ट्वेंटी से थर्टी परसेंट लोगों के ओरिजिनल यहाँ पे अकाउंट है और बाकी जितने भी अकाउंट यहाँ पर मौजूद हैं ये उनके ओरिजिनल नहीं है। अगर हम लोग इस अकाउंट की बात करें तो ये भी बंदे का ओरिजिनल नहीं है, इसने यूट्यूब से वीडियोस डाउनलोड की हैं और यहाँ पर अपलोड कर रहा है। और यहाँ पर इसके अगर हम लोग फॉलोअर्स की बात करें तो दोस्तों लाख इसके फॉलोअर्स हैं। तो आप लोगों को यहाँ पर बताते चलें कि ये जो लोग हैं जिनके इतने ज़्यादा फॉलोअर्स हैं, इनको आइडिया ही नहीं है कि जनाब TikTok पर यूट्यूब से वीडियोस डाउनलोड करके माहाना लाखों रुपए कमाए जा सकते हैं। ठीक हो गया। और ये भी आप लोग देख रहे हैं, इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोज़ आप लोगों ने डाउनलोड करनी है। अच्छा, यहाँ पर आप लोगों को मैं बता देता हूँ कि आप लोगों ने वीडियोज़ कौन-कौन सी डाउनलोड करनी है। आप लोग यहाँ पर कोई भी अपना अकाउंट बना लेते हैं, बिलफर्ज आप लोगों के TikTok अकाउंट का कोई भी नाम है, तो आप लोगों ने अपने TikTok अकाउंट पर जो भी वीडियोस डाउनलोड करनी है यूट्यूब से, वो सेम कैटेगरी की होनी चाहिए। बिलफर्ज आप लोग कुकिंग के रिलेटेड अपना TikTok अकाउंट क्रिएट करते हैं तो आप लोगों ने सारी की सारी वीडियोस कुकिंग के रिलेटेड ही अपलोड करनी है। अगर आप लोग मूवीज़ के रिलेटेड बनाना चाहते हैं तो सारी की सारी मूवीज़ के रिलेटेड वीडियोज़ होनी चाहिए। इसका मतलब ये है कि आप लोगों ने अपनी नीश के अंदर रहते हुए, अपने टॉपिक के अंदर रहते हुए ही वीडियोस अपलोड करनी है। अब ये आप लोग देख रहे होंगे, ये मेकअप के रिलेटेड वीडियोस इस चैनल पर अपलोड की जा रही हैं, तो सारी की सारी मेकअप के रिलेटेड ही होनी चाहिए। ठीक हो गया। अब बिलफर्ज आप लोग मेरी वीडियो डाउनलोड करते हैं टेक के रिलेटेड, ऑनलाइन अर्निंग के रिलेटेड, तो आप लोगों ने सारी की सारी ऑनलाइन अर्निंग के रिलेटेड ही वीडियोज़ लगानी है। आप लोग मेरी वीडियोज़ भी लगा सकते हैं, कोई किसी की भी वीडियो लगा सकते हैं। कोशिश करें कि आप लोगों ने ऐसी वीडियोज़ लगाने हैं जिसमें कॉन्टैक्ट नंबर ना दिया गया हो, क्योंकि अगर आप लोग कॉन्टैक्ट नंबर वाली वीडियोज़ लगाएंगे तो आप लोगों को कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाएगी, या आप लोग किसी एप्लीकेशन के रिलेटेड वीडियोज़ लगाते हैं तो फिर भी आप लोगों को TikTok पर एक वार्निंग आ जाएगी, स्ट्राइक आ जाएगी, तो आप लोगों का TikTok अकाउंट बैन भी हो सकता है। तो आप लोगों ने ना तो एप्लीकेशन के रिलेटेड वीडियोज़ अपलोड करनी है TikTok पर, और ना ही ऐसी वीडियो लगानी है जिसमें कॉन्टैक्ट नंबर ऐड किया गया हो, और ना ही आप लोगों ने मार्क टाइप वगैरह वाली वीडियो अपलोड करनी है। तो चलिए जनाब आप लोगों को बताते हैं कि आप लोगों ने अपना TikTok अकाउंट बनाना कैसे है, सेल कहां पर करना है, तमाम तर चीज़ें आप लोगों को बताता हूं। आज मैं आप लोगों को जो तरीका बताने जा रहा हूं, इस तरीके को आप लोगों ने इस्तेमाल करके एक नहीं, दो नहीं, बल्कि सैकड़ों TikTok अकाउंट बनाने हैं। अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि सैकड़ों TikTok अकाउंट बनाने के लिए सैकड़ों ही कॉन्टैक्ट नंबर चाहिए होंगे, सैकड़ों ही अपनी जीमेल अकाउंट चाहिए होंगे, तो इतने तो हमारे पास है ही नहीं, तो भाई परेशान आप लोगों ने नहीं होना। तो आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसी ट्रिक शेयर करने जा रहा हूं कि जिससे आप लोग बेतहाशा ईमेल अपनी जनरेट कर सकते हैं सिर्फ एक क्लिक पर। तो चलिए आप लोगों को अकाउंट बनाने का तरीका बताता हूं। सबसे पहले आप लोगों का अगर अपना ओरिजिनल अकाउंट क्रिएट हुआ है तो आप लोगों ने अपने ओरिजिनल अकाउंट को नहीं छेड़ना। आप लोगों ने नीचे आना है, ये वाला आप लोग प्रोफाइल का ऑप्शन देख रहे होंगे, इस पर आप लोगों ने ऐसे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप लोगों का अकाउंट जो है इसका इंटरफेस आ जाएगा। अब आप लोग यहाँ पर देख रहे होंगे, आप लोगों को समझाने के लिए एक मैंने डेमो अकाउंट क्रिएट किया हुआ है ताकि आप लोगों को आइडिया हो जाए कि अगर आप लोगों का ओरिजिनल अकाउंट बना हुआ है तो उसको आप लोग कैसे सेफ रखेंगे और नए जो TikTok अकाउंट बनाना चाहते हैं सौ, पचास, दो सौ, पाँच सौ, हज़ार, तो वो कैसे आप लोग बनाएंगे। ठीक है, अब आप लोग यहाँ पर एक एरो का साइन देख रहे होंगे, इस पर आप लोगों ने क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो नीचे आप लोगों के सामने ऑप्शन आ जाएगा। ये आप लोगों का अपना ओरिजिनल TikTok अकाउंट था और यहाँ पर आप लोगों ने ऐड अकाउंट पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप लोगों के सामने तीन ऑप्शन आ रहे होंगे, यूज़ फ़ोन और email, continue with Facebook, continue with Google. तो आप लोगों ने इस पर क्लिक करना है। अब आप लोगों के पास तो जनाब कॉन्टैक्ट नंबर भी नहीं है, जीमेल भी नहीं है, तो आप लोग कैसे जीमेल या फ़ोन नंबर ऐड करेंगे? तो फ़ोन नंबर पर आप लोगों को बनाना नहीं सिखाऊंगा, फ़ोन नंबर पर भी बना सकते हैं, इसकी ट्रिक भी मेरे पास है, नेक्स्ट किसी वीडियो में आप लोगों को बता दूंगा अगर आप लोग कमेंट्स करेंगे तो। ओके हो गया। अच्छा, हम लोग ईमेल पर ऐसे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पर हम लोग ईमेल एड्रेस ऐड करते हैं। अब आप लोगों के पास तो ईमेल एड्रेस है नहीं, अब आप लोग काम क्या करेंगे भाई, आप लोग परेशान ना हो, चलिए आप लोगों को ट्रिक बताता हूँ। अब आप लोगों ने क्या करना है, गूगल क्रोम ओपन करना है। ये वाला गूगल क्रोम ओपन करने के बाद इसके सर्च बार में लिखना है टेम्प मेल। लिखने के बाद आप लोगों ने सर्च करना है। जैसे सर्च करेंगे तो आप लोगों के सामने ये पहली वेबसाइट आ जाएगी। इस वेबसाइट को आप लोगों ने ओपन कर लेना है। जैसे ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे कुछ ही सेकंड बाद एक जीमेल जनरेट होना शुरू हो जाएगी। ये आप लोग देख रहे होंगे जीमेल जनरेट होगी। अब आप लोगों ने क्या करना है, इस जीमेल को यहाँ से कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आप लोगों ने अपने TikTok अकाउंट पर आ जाना है। यहाँ पर आप लोगों ने जहाँ पर जीमेल ऐड करना था उस पर आप लोगों ने ऐसे क्लिक करके जीमेल अपना ऐड कर देना है, ये ऐसे पेस्ट कर देना है। और उसके बाद आप लोगों ने नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप लोग नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप लोग यहाँ पर देख रहे होंगे ये कह रहा है कि अपना पासवर्ड सेट करें। तो मैं यहाँ पर कोई भी आप लोगों को समझाने के लिए एक पासवर्ड सेट कर देता हूँ और उसके बाद आप लोगों को बताता हूँ कि जनाब ये पासवर्ड हमारा सेट हुआ है या नहीं हुआ। तो आप लोगों को समझाने के लिए मैंने लॉन्ग सा स्ट्रॉन्ग सा पासवर्ड सेट कर दिया है। तो आप लोगों ने भी इसी तरह अपना स्ट्रॉन्ग पासवर्ड सेट करना है। इसके बाद आप लोगों ने नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आप लोगों ने अपना बर्थडे यहाँ पर लगाना है। तो मैं यहाँ पर नीचे आके कोई भी बर्थडे सेट कर देता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे नीचे आके उन्नीस सौ छियानवे और इसको सेट करके रैंडमली आप लोगों ने कोई भी सेट कर देना है, अपना ओरिजिनल नहीं लगाना। इसके बाद मैंने नेक्स्ट के ऑप्शन पर लगाया और यहाँ पर नीचे आप लोग सेव का ऑप्शन देख रहे होंगे, इस पर मैंने ऐसे क्लिक कर दिया। जैसे क्लिक किया तो यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे नेक्स्ट ये कह रहा है कि अपना नेम ऐड कर दें। तो मैं अपना नेम यहाँ पर कोई भी लगा देता हूँ, कोई भी यार दुनिया भर का नेम आप लोग रख सकते हैं। लड़की हैं तो लड़कियों के नेम मुख्तलिफ आप लोगों को मिल जाएंगे। रख कर आप लोगों ने कन्फर्म करना है। जैसे कन्फर्म करेंगे तो आप लोग यहाँ पर देख रहे होंगे हमारा जो TikTok अकाउंट है ये बन चुका है, ऊपर आप लोग देख सकते हैं। अब आप लोगों ने मज़ीद इसकी सेटिंग करनी है। अगर आप लोग यहाँ पर अपनी प्रोफाइल पिक्चर लगाना चाहते हैं तो आप लोगों ने अपलोड फ़ोटो पर क्लिक करके प्रोफाइल पिक्चर ऐड कर देनी है और आप लोगों ने नेक्स्ट सेटअप प्रोफाइल पर क्लिक करके यहाँ पर कुछ मज़ीद सेटिंग कर लेनी है। आप लोगों ने यहाँ पर नेम सेट कर लेना है, अगर चेंज करना है तो चेंज कर लें। उसके बाद यूज़र नेम चेंज करना है वो चेंज कर लें और उसके बाद अपनी बायो आप लोग लगाना चाहते हैं बायो लिख दें, नहीं लगाना चाहते कोई मसला नहीं है, ना लगाएं। ओके हो गया। अब आप लोगों का काम ये हो गया ख़त्म।
अब आप लोगों ने एक काम करना है, वो ये है कि आप लोगों ने यूट्यूब से वीडियोस डाउनलोड करनी है। अब यूट्यूब से कौन सी वीडियोस आप लोगों को डाउनलोड करनी चाहिए वो आप लोगों को पहले मैं गाइड कर चुका हूँ। बिलफर्ज आप लोग कार्टून्स के रिलेटेड वीडियोस डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप लोगों ने कार्टून्स के रिलेटेड वीडियो डाउनलोड करके लगा देनी है। कोई एडिटिंग नहीं करना, कुछ भी नहीं करना, ऐसे ही डाउनलोड करनी है। डाउनलोड करके आप लोगों ने इनको अपलोड कर देना है। ऑनलाइन अर्निंग के रिलेटेड लगाना चाहते हैं आप लोग, एजुकेशन के रिलेटेड लगाना चाहते हैं, न्यूज़ के रिलेटेड लगाना चाहते हैं या इस तरह की वीडियोज़ लगाना चाहते हैं, आप लोग ब्यूटी के रिलेटेड वीडियो लगाना चाहते हैं, ये आप लोगों की मर्ज़ी है। कोशिश करें इंटरटेनमेंट के रिलेटेड या जो अट्रैक्टिव सी वीडियो हो वो लगाएं ताकि लोग जो है आप लोगों की वीडियो को अट्रैक्टिव तरीके से देखें, एंड तक देखते रहे। ये ना हो कि बोरिंग सी वीडियो आप लोग लगा दें और लोग आप लोगों की वीडियो को देखें ना, फिर आप कहें कि नासिर भाई ने तो फेक वीडियो बनाई है, हमें तो फॉलोअर्स मिल ही नहीं रहे। अब ये वीडियो डाउनलोड करके TikTok पर आप लोगों ने लगाना है। अब TikTok पर लगाने का फ़ायदा क्या होगा? इसका फ़ायदा ये होगा कि आप लोगों के जो फॉलोअर्स हैं वो इंक्रीज़ होंगे और आप लोगों की जो व्यूज़ हैं वीडियोस के वो ऑटोमेटिकली इंक्रीज़ होंगे। आप लोग जितनी अच्छी, जितनी अट्रैक्टिव वीडियो लगाएंगे उस लिहाज से आप लोगों को फॉलोअर्स ज़्यादा मिलेंगे, उस लिहाज से आप लोगों को व्यूअरशिप ज़्यादा मिलेगी। फ़ायदा आप लोगों को तब होगा जब आप लोगों का अकाउंट जो है इसके फॉलोअर्स ज़्यादा होंगे। आप लोगों ने इसी तरह जब आप लोगों का अकाउंट एक बढ़ जाए तो आप लोगों ने एक हफ्ते बाद दूसरा अकाउंट एक और मुख्तलिफ नीच पर बना लेना है। नीच का मतलब है टॉपिक पर। बिलफर्ज आप लोगों का ये TikTok अकाउंट मूवीज़ का है तो आप लोगों ने एक और TikTok अकाउंट साथ बना लेना है। इसी तरह टेम्प मेल पर आप लोगों ने जाना है। टेम्प मेल पर जाकर आप लोगों ने जीमेल एक कॉपी करनी है। कॉपी करने के बाद आप लोगों ने यहाँ पर लगा देनी है। ठीक हो गया। अब टेम्प मेल पर आप लोग जब भी टेम्प मेल को ओपन करेंगे ना तो एक नई जीमेल आप लोगों के सामने ओपन होकर आएगी। अब बिलफर्ज मैं दोबारा इस टेम्प मेल को ओपन करता हूँ। अब देखेगा एक और नई जीमेल यहाँ से जनरेट होगी। जब भी आप लोग टेम्प मेल को ओपन करेंगे तभी एक नई जीमेल यहाँ पर जनरेट होगी और आप लोग यहाँ पर नीचे आएंगे तो इसका वेरिफिकेशन नंबर भी यहाँ पर आ जाता है। आप लोगों ने सिंपली इसको यहाँ से कॉपी करके लगा देना है। टेम्प मेल पर आकर आप लोग बेतहाशा बेशुमार लाखों की तादाद में जीमेल अकाउंट जनरेट करके अपनी हज़ारों की तादाद में TikTok अकाउंट बना के नेक्स्ट उनका क्या करना है वो आप लोगों को आगे बताता हूँ। ठीक है, मैंने आप लोगों को बताया है कि आप लोगों ने एक महीने में पाँच छः अपने TikTok अकाउंट बनाने हैं मुख्तलिफ मुख्तलिफ टॉपिक्स पर। एक आप लोगों का TikTok अकाउंट हेल्थ पे है, दूसरा एजुकेशन पे बना लें, तीसरा मूवीज़ पे बना लें, चौथा कार्टून पे बना लें। इस तरह आप लोगों ने डाउनलोड करके वीडियोज़ लगाते जाना है। जब आप लोगों के यहाँ पे फॉलोअर्स ज़्यादा हो जाएं, मतलब बिलफर्ज दस के हो जाएं या बीस के हो जाएं और वीडियोज़ पर व्यूज़ ज़्यादा आने लग जाएं, फिर आप लोगों ने करना क्या है, आप लोगों को नेक्स्ट प्रोसीजर बताता हूँ।
मेन गेम जो है, मेन आप लोगों की अर्निंग प्रोसेस यहाँ से शुरू होने जा रहा है। सबसे पहले तो आप लोगों ने अपने TikTok अकाउंट क्रिएट करने हैं और इनको जनाब आप लोगों ने viral करवाना है। viral खुद ब खुद हो जाएंगे। आप लोगों ने सिर्फ अपनी वीडियोस यहाँ पे लगाते जाना है, अपलोड करते जाना है, ठीक है। तो चलिए अब आप लोगों को नेक्स्ट प्रोसेस बताता हूँ कि आप लोगों ने इस तरीके को इस्तेमाल करके अर्निंग कैसे करनी है। अच्छा, यहाँ पर बहुत से लोग ये भी कहते हैं कि नासिर भाई वीडियोस कैसे अपलोड करनी है। वीडियो अपलोड करने के लिए कोई रॉकेट साइंस आप लोगों को इस्तेमाल नहीं करनी पड़ेगी। यहाँ पर आप लोगों ने प्लस के साइन पर क्लिक करना है और जिस वीडियो को आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं उस पर आप लोगों ने ऐसे क्लिक करना है। क्लिक करके आप लोगों ने नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और नेक्स्ट आप लोगों ने यहाँ पर कुछ ना कुछ लिख देना है आप लोग, ठीक है। या आप लोग लिख दें इस वीडियो को ज़रूर देखें या एक बेहतरीन वीडियो आप लोगों ने कभी इसको मिस नहीं करना। और उसके बाद आप लोगों ने यहाँ पर हैश टैग लगाना नहीं भूलना। जैसे हैश पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोगों के सामने काफ़ी ज़्यादा आ जाएंगे जनाब हैश टैग के रिलेटेड ऑप्शंस। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ फ़नी वीडियोस। फ़नी वीडियोस जैसे मैंने लिखी तो नीचे आप लोग देख रहे होंगे हैश टैग आ चुके हैं। अब आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं फ़नी वीडियोस के व्यूज़ बिलियन में है, लिहाजा हम इसको ऐड कर लेते हैं। इसी तरह नेक्स्ट हम लोग फ़नी वीडियो को ऐड कर देते हैं या एक और हैशटैग यूज़ कर लेते हैं। तो इसी तरह आप लोगों ने जनाब हैशटैग यहाँ पर यूज़ लाजमी करने हैं और जब आप लोग यूज़ कर लेंगे उसके बाद आप लोगों ने सेलेक्ट कवर पर क्लिक करना है और यहाँ से अच्छा सा अट्रैक्टिव सा आप लोगों ने थंबनेल ऐसे अंगूठे की मदद से सेलेक्ट कर लेना है। जो आप लोगों को अच्छा थंबनेल लगे उसको आप लोगों ने लाजमी सेलेक्ट कर लेना है ताकि ऑडियंस के सामने जब आप लोगों की वीडियो जाए तो वो अट्रैक्शन के साथ आप लोगों की वीडियो पर क्लिक करें तो आप लोगों के व्यूज़ इस तरीके से काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकते हैं। और सेव कर देना है। सेव करने के बाद आप लोगों ने पोस्ट पर क्लिक कर देना है तो इस तरीके से आप लोगों की जो वीडियोज़ है वो पब्लिश होना शुरू हो जाएंगी। आप लोगों को मैंने TikTok अकाउंट बनाना भी सिखा दिया, वीडियो पब्लिश करना भी बता दिया। चलिए अब आप लोगों को मैं बताता हूँ कि आप लोगों ने जनाब अपने TikTok बनाने के बाद, फॉलोअर इंक्रीज करने के बाद, वीडियोज़ पर ज़्यादा व्यूज़ लेने के बाद इनसे अर्निंग कैसे करनी है। TikTok से अर्निंग के लिए आप लोगों को मैं दो तरीके बताऊंगा। सबसे पहला तरीका जनाब आप लोगों को अभी बताने लगा हूं। मैं गूगल क्रोम ओपन करता हूं और ओपन करने के बाद इसके सर्च बार में लिखता हूं मिडमैन। आप लोग स्पेलिंग देख रहे होंगे, सेम यही स्पेलिंग आप लोगों ने लिखना है। लिखने के बाद आप लोगों ने सर्च कर देना है। जैसे सर्च करेंगे तो ये वेबसाइट आप लोगों के सामने आ जाएगी। इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। इस वेबसाइट का इंटरफेस आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे। ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है कि जिस पर आप लोग Facebook pages, Instagram accounts, TikTok accounts, Twitter accounts और यूट्यूब चैनल्स को क्रिएट करके उनके फॉलोअर्स, सब्सक्राइबर कंप्लीट करके अच्छे खासे डॉलरों में सेल कर सकते हैं। अगर हम लोग यहाँ पर एग्जांपल से आप लोगों को समझाएं तो ये आप लोग देख सकते हैं यूट्यूब चैनल्स है, हंड्रेड के इसके सब्सक्राइबर हैं और ये कितने डॉलर में सेल हो रहा है, एक हज़ार नब्बे डॉलर में सेल हो रहा है। ये इंस्टा अकाउंट है और इसके बीस के फॉलोअर्स हैं, ये एक सौ नब्बे डॉलर में सेल हो रहा है। और TikTok अकाउंट यहाँ पर देख सकते हैं, एक सौ चौरानवे के इसके फॉलोअर्स हैं, इसके दस के फॉलोअर्स हैं और ये चार सौ डॉलर में सेल हो रहा है, ये पंद्रह सौ डॉलर में सेल हो रहा है। ये फेसबुक पेजेस वगैरह यहाँ पर सेल हो रहे हैं, ट्विटर भी सेल हो रहे हैं, इंस्टाग्राम अकाउंट सेल हो रहे हैं। अगर हम लोग मज़ीद मोर प्रोडक्ट पर क्लिक करें तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जनाब कितने ज़्यादा TikTok अकाउंट सेल हो रहे हैं। ये पंद्रह सौ डॉलर में सेल हो रहा है, एक सौ चौरानवे के फॉलोअर्स है जनाब। एक सौ चौरानवे के फॉलोअर्स आप लोगों के सिर्फ़ और सिर्फ चौबीस घंटों में भी इंक्रीज़ हो सकते हैं। अगर आप लोगों की वीडियोस में जान है, अगर आप लोगों की वीडियोस अट्रैक्टिव हैं तो इतने फॉलोअर्स जनाब सिर्फ चौबीस घंटों की मार है। तो आप लोग अपने फॉलोअर्स कंप्लीट करें, कंप्लीट करने के बाद इस वेबसाइट पे आप लोग सेल करें और जैसे सेल होंगे तो आप लोग जितनी अपनी बिड लगाएंगे, मतलब जितनी आप लोग कीमत रखेंगे, अगर किसी भी क्लाइंट को आप लोगों के TikTok अकाउंट के फॉलोअर्स व्यूज़ अच्छे लगे, पसंद आ गए, तो फिर आप लोगों से वो TikTok अकाउंट परचेज़ कर लेगा। अब आप लोग यहाँ पर ये सोच रहे होंगे कि इस वेबसाइट पर अकाउंट कैसे बनाएंगे और क्लाइंट हमें पेमेंट कैसे देगा, इस पर भी बात कर लेते हैं। तो अगर आप लोग अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं तो आप लोगों ने रजिस्टर पर क्लिक करना है। जैसे आप लोग रजिस्टर पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद आप लोगों के सामने एक नेक्स्ट पेज आ जाएगा। यहाँ पर आप लोगों ने अपना यूज़र नेम लगाना है। यूज़र नेम का मतलब ये होता है कि आप लोगों का जो नेम है ना वो यहाँ पर आप लोगों ने लिख देना है। तो मैं अपना नेम यहाँ पर ऐड कर देता हूँ नासिर अरफात। इसके बाद यहाँ पर मैं अपना एक पासवर्ड सेट कर लेता हूँ, कोई भी यहाँ पर मैं पासवर्ड रख देता हूँ। पासवर्ड सेट करने के बाद मैंने रिमेंबर मी पर क्लिक किया और उसके बाद नीचे आ जाता हूँ और यहाँ पर आप लोगों ने तमाम तर इन्फॉर्मेशन ऐड करने से पहले एंड पर आना है और यहाँ पर आप लोगों ने वेंडर पर क्लिक कर देना है। ये आप लोग देख रहे होंगे बिकम अ वेंडर। वेंडर का मतलब यह है कि यहाँ पर आप लोग अपने मुख्तलिफ जो अकाउंट्स हैं इनको सेल करना चाहते हैं। जब आप लोग वेंडर पर टिक कर देंगे तो आप लोगों के सामने इस तरह के ऑप्शंस आ जाएंगे। तो यहाँ पर मैं अपना फर्स्ट नेम ऐड कर देता हूँ, मेरा नेम है नासिर अरफात, तो नासिर फर्स्ट नेम और अरफात सेकंड नेम। और यहाँ पर मैं अपनी शॉप का नेम ऐड कर देता हूँ, बिलफ़र्ज़ यहाँ पर मैं ऐड कर देता हूँ प्रोफेसर नासिर। ठीक है, आप लोगों ने शॉप का कोई नेम लिख देना है। ठीक है, आप लोगों ने अपना नेम लिख देना है या अपनी शॉप का नेम कोई यूनिक सा रख ले, वो आप लोगों ने यहाँ पर ऐड कर देना है। और यहाँ पर आप लोग अपना शॉप का यूआरएल मतलब जो लिंक है वो यहाँ पर पेस्ट कर देंगे और एंड पर आप लोग यहाँ पर अपना जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो ऐड कर देंगे और उसके बाद आप लोग बिकम अ वेंडर पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप लोग बिकम अ वेंडर पर क्लिक करेंगे तो आप लोगों का जो अकाउंट है एज अ वेंडर यहाँ पर बन जाएगा। मतलब कि आप लोग insta account, TikTok account, YouTube channel, Facebook pages यहाँ पर सेल कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं नेट सेल्स मेरी ज़ीरो है, अर्निंग ज़ीरो है और पेज व्यू ज़ीरो है, ऑर्डर मुझे ज़ीरो मिले हुए हैं। तो ये मेरा सारे का सारा डैशबोर्ड आ चुका है। अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि हम ये पेमेंट, जितनी पेमेंट यहाँ पर आएगी, आप लोगों ने जितने भी अकाउंट सेल किए हैं उनको विड्रा कैसे करवाएंगे। भाई पेमेंट को विड्रा करवाने के लिए आप लोगों ने तीन लाइनों पर क्लिक करना है और उसके बाद आप लोगों ने विड्रा वाले ऑप्शन पर ऐसे क्लिक कर देना है। जैसे विड्रा वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो हम लोग चले जाएंगे नेक्स्ट पेज पर। जैसे नेक्स्ट पेज पर आएंगे तो आप लोग यहाँ पर कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं कि आप लोग किन किन मेथड से पेमेंट इस वेबसाइट से विड्रा करवा सकते हैं। तो सबसे पहला ऑप्शन है पेपाल, ये हमारे पाकिस्तान में तो वैलिड नहीं है। इसके बाद पेयोनीर और इसके बाद यूएसडीटी। तो आप लोग पेयोनीर से बआसानी अपनी पेमेंट विड्रा करवा के इजी पैसा जैज़ कैश में ट्रांसफ़र करवा सकते हैं या बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। पेयोनीर पाकिस्तान में वैलिड है। आप लोग अपनी जैज़ कैश की एप्लीकेशन या ईज़ी पैसा की एप्लीकेशन को ओपन करें तो वहाँ पर पेयोनीर का ऑप्शन होता है, या बैंक अकाउंट की एप्लीकेशन को ओपन करें तो वहाँ पर भी पेयोनीर का ऑप्शन आता है। तो आप लोग पेयोनीर का अकाउंट क्रिएट करके डायरेक्ट अपनी पेमेंट इसमें विड्रा करवा सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, ये कह रहे हैं कि अभी आपकी यहाँ पर पेमेंट बैलेंस ज़ीरो ज़ीरो है। तो जब आप लोगों की पेमेंट यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगी तो आप लोग यहाँ से विड्रा करवा सकते हैं। तो ये तो हो गया आप लोगों का पहला मेथड इस वेबसाइट पर अपने अकाउंट सेल करने का। अब आप लोगों को दूसरा तरीका बताता हूँ कि जिसके ज़रिए आप लोग अपने मुख्तलिफ अकाउंट को सेल कर सकते हैं। मैंने फेसबुक के सर्च बार में TikTok बाय एंड सेल लिखा, लिखने के बाद सर्च किया तो यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे इसके रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा ग्रुप्स आ चुके हैं। तो आप लोगों ने इनमें से ग्रुप्स वाला जो ऑप्शन है इसको ओपन करना है और ये जितने TikTok बाय एंड सेल के रिलेटेड जो ग्रुप्स हैं इनको आप लोगों ने ज्वाइन कर लेना है। जब आप लोग ज्वाइन कर लेंगे तो इसको आप लोगों ने ऐसे विज़िट करना है। जैसे ही विज़िट करेंगे तो आप लोग यहाँ पर देख रहे होंगे काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर TikTok अकाउंट सेल हो रहे हैं। आप लोगों ने भी क्या करना है, यहाँ पर आप लोगों के पास जितने भी TikTok अकाउंट्स हैं उनकी पिक्चर्स लेके, स्क्रीनशॉट लेके यहाँ पर आप लोगों ने लगा देने हैं और बताना है कि मेरे पास इतने TikTok अकाउंट्स हैं, अगर कोई लेना चाहता है तो मुझसे इनबॉक्स में कॉन्टैक्ट कर लें। अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि अगर बिलफर्ज आप लोगों के दस हज़ार फॉलोअर्स हैं, बीस हज़ार हैं या तीस हज़ार हैं तो उनका रेट कितना होना चाहिए, कितने का सेल करना चाहिए एक TikTok अकाउंट। तो आप लोग जब इस तरह के ग्रुप्स विज़िट करेंगे ना तो आप लोगों को आइडिया हो जाएगा कि TikTok अकाउंट कितने फॉलोअर्स वाले कितने के सेल हो रहे हैं। तो आप लोगों को बखूबी यहाँ से अंदाज़ा हो जाएगा। दो तीन फेसबुक ग्रुप्स आप लोग ज्वाइन कर लें तो आप लोगों को अच्छी तरह आइडिया हो जाएगा कि कितने फॉलोअर्स वाला जो TikTok अकाउंट है वो कितने का सेल हो रहा है। ठीक है, तो इस तरीके से आप लोग जनाब अपने जो TikTok अकाउंट्स हैं उनको सेल कर सकते हैं और अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा लोग आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से अच्छा खासा पैसा कमा रहे हैं। आप लोग भी इस तरीके से पैसा कमा सकते हैं। तो नाज़रीन, उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।